बड़े सही टाइम पे गिरफ्तारी हुई और उसने सरेंडर किया है पुलिस प्रेशर के ऊपर, क्योंकि पुलिस ने चारों तरफ से उनको घेर लिया था और ये पता था कि अब मेरे पास भागने के लिए रास्ता नहीं है कोई। तलवंडी साबो में जो वैसाखी का सम्मेलन हुआ सिख समाज का, जो मैंने पिछली बार भी आपको कहा था कि उसका मकसद होगा कि उसी सम्मेलन में मैं शामिल हो जाऊं और वहां पूरी दहशत मच जाए। और जिस तरीके से भिंडरांवाले के टाइम पे आग लगी थी, अभी तक आग बुझी नहीं, वो उस आग को लगाना चाहता था। ये रोज क्या पंजाब के अंदर क्या रोज वो चीज़ें, कभी किसान आंदोलन के अंदर किसी व्यक्ति को चौराहे पे करके सिंघु बॉर्डर के अंदर तलबानियों की तरह काट देते हैं, कभी चंडीगढ़ के अंदर बेगुनाहों के कत्लेआम करने वाले, हजारों बहनों के सुहागों को उजाड़ने वाले, खून की नदियां बहाने वाले, उनके हक में धरना देते हुए पुलिस वालों के ऊपर घोड़े चला देते हैं, कृपानें निकाल देते हैं। क्या अजनाला के अंदर कभी गुरुग्रंथ साहब पवित्र हमारा गुरु साहिबान उनको ढाल बना के वहां चले जाते हैं, क्या कभी तलवारें निकाल देते हैं, क्या कभी खालिस्तान के नारे लगाते हैं, कभी कुहाड़ियां। ये हमारी सिख कौम की परंपरा नहीं है।
नमस्कार, मैं अर्चना तिवारी आप सभी का स्वागत करती हूं द राजधर्म पर। आप सुब-, आप सभी ने सुबह सुबह जब टीवी खोला तो उसमें आपने एक ब्रेकिंग देखा होगा कि अमृतपाल जो है वो गिरफ्तार हो चुका है। तो अमृतपाल की गिरफ्तारी में दो चार चीज़ें मैंने अपने दिमाग से सोचा और मैंने दो चार पॉइंट निकाला। पहला पॉइंट मैंने ये निकाला, क्या अमृतपाल ने जो अपना सरेंडर किया है, क्या उसने सच में सरेंडर किया है या वो अंडर प्रेशर आके उसने सरेंडर किया है? ये पहली बात। दूसरी बात मैंने ये निकाली कि अमृतपाल, आप, आपने देखा होगा पिछले दिनों कई सारे वेश में नजर आ रहा था, फिर चाहे कोट पैंट हो, फिर चाहे गबरू जवान जिसे कहते हैं, जीन्स और टी शर्ट में आ-, आया, उसकी बहुत सारी ऐसी तस्वीरें आई। और फिर सरेंडर के वक्त ये पूरा जैसे भिंडरावाला एक संत के रूप में नजर आता था, वैसे ही ये भी उसी वेश में था। तो इसका एंगल क्या है? और तीसरा ये पॉइंट मैंने ये सोचा कि जी भिंडरावाले की तरफ से जो अपने आप को पोर्ट्रे कर रहा था कि मैं भिंडरावाले जैसा हूँ, मैं लोगों के अंदर ये लाना चाहता हूँ, लोगों को मैं अमृत चखाना चाहता हूँ, बंदी सिंह की गिरफ्तारी, बंदी सिंह की जो रिहाई की वो बात करता था, क्या जो, अ, पंजाब पुलिस और एनआईए के द्वारा ये जो पूरा एक्शन उसके ऊपर हुआ है, क्या ये सही वक्त था? अगर तब गिरफ्तार करते वो सही वक्त था या फिर अब सही वक्त है? तो इन सब मुद्दों पे आज बात करने के लिए हमारे साथ जिंदा शहीद BITTA जी हैं। आज हम इनसे खुल करके बात करेंगे। ये भी पंजाब के रहने वाले हैं और आज ऐसे बहुत सारी जगह है पंजाब में जिसको आज हाई अलर्ट पर रखा गया है। तो क्या पंजाब की स्थिति बिगड़ सकती है या फिर क्या स्थिति बनेगी पंजाब के अंदर, सब कुछ आज हम BITTA जी से जानने का प्रयास करेंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत है BITTA जी राजधर्म पर।
बंदे बात
सबसे पहले गिरफ्तारी की बात सुने तो कैसा लगा आपको?
देखो, ये बहुत एक अच्छा फैसला और बड़े सही टाइम पे हुआ, क्योंकि आपने पंजाब को खुद जा करके उस जगह पे जा करके इंटरव्यू लोगों का लिया है जो खतरे से खाली नहीं था।
खालिस्तानियों का समर्थन का। कुछ चंद लोग ऐसे थे जो खालिस्तान के खिलाफ थे, रास्ते में रोक करके मैंने आपके इंटरव्यू को देखा है।
हम्म।
अगर ये गिरफ्तारी कुछ समय पहले होती तो शायद पंजाब के लिए, देश के लिए एक बड़ी खतरनाक थी, शायद माहौल बिगड़ सकता था, क्या शोर शराबा हो सकता था, फिर उसी तरह कृपानें चला सकते थे।
जी।
बड़े सही टाइम पे गिरफ्तारी हुई और उसने सरेंडर किया है पुलिस प्रेशर के ऊपर, क्योंकि पुलिस ने चारों तरफ से उनको घेर लिया था और ये पता था कि अब मेरे पास भागने के लिए रास्ता नहीं है कोई। पुलिस चाहे वहां चार दिन बैठी रहती, पर पुलिस कभी अंदर गिरफ्तार करने ना जाती, जो कि वो चाहता था कि पुलिस अंदर आए।
जी।
जिस तरीके से उसने अजनाला के अंदर गुरुग्रंथ साहब को ढाल बनाया था, उसको पता था कि अब ढाल बनाने से कोई मकसद नहीं होगा, तो उसको गिरफ्तार होना पड़ा।
गिरफ्तार होना पड़ा। अच्छा BITTA जी, मैंने ये भी बात सुनी जब मैं मतलब खबरें देख रही थी, जब मैंने वहाँ पे लोकल से बात किया कि अमृतपाल ने अमृतसर के जो गोल्डन टेम्पल है उससे पहले संपर्क किया कि मुझे वहाँ पे आकर स्पीच देने दो, मैं वहाँ से आके सरेंडर मतलब करना चाहता हूँ, तो वहाँ से उसको मना कर दिया गया। फिर वो उस गुरुद्वारे में गया जहाँ पे भिंडरावाले के भतीजे द्वारा जो वो गुरु-, गुरुद्वारा जो वो चलाया जाता है। इस पे आप क्या कहो?
देखो, भिंडरावाला का वो जो भतीजा है,
हम्म।
ये आतंकवादियों से इनका बड़ा पुराना नाता रहा है।
जी।
पाकिस्तान में कुछ लोगों से इनका बड़ा आईएसआई से नाता रहा है और पुलिस रिकॉर्ड में है। अगर वो अकाल तख्त में सरेंडर करता, वो तो हीरो बन जाता, जो वो चाहता वही होता।
हीरो बन
उसका मकसद ये जरूर होगा, बठिंडा के अंदर अगर तलवंडी साबो में जो वैसाखी का सम्मेलन हुआ सिख समाज का, जो मैंने पिछली बार भी आपको कहा था कि उसका मकसद होगा कि उसी सम्मेलन में मैं शामिल हो जाऊं और वहां पूरी दहशत मच जाए। और जिस तरीके से भिंडरावाले के टाइम पे आग लगी थी, अभी तक आग बुझी नहीं, वो उस आग को लगाना चाहता था। ये तो चीजें बिल्कुल सच हो गई कि अमृतपाल है कौन। अगर अमृतपाल को गिरफ्तार करना था पुलिस ने, अगर अमृतपाल ने ग्रंथ साहब को ढाल बनाया था, तो यूके के अंदर आवाज क्यों उठी? यूके के अंदर तिरंगे झंडे को उतार करके पैरों में क्यों रौंदा गया? यूके के अंदर भगत सिंह को आतंकवादी क्यों कहा गया? यूके के अंदर भारत माता को बुरा भला गाली दी क्यों दी गई? कनाडा के अंदर तिरंगे झंडे का अपमान क्यों हुआ? ऑस्ट्रेलिया के अंदर क्यों हुआ? अमेरिका के अंदर प्रदर्शन क्यों हुए? इसका मतलब ये स्पष्ट था कि ये भेजा हुआ पाकिस्तान आईएसआई विदेशों के अंदर बैठे हुए आतंकवादी जो पाकिस्तान के साथ मिलकर के हिंदुस्तान को दहलाना चाहते हैं, जो खालिस्तान मनाने की मांग करके हिंदुस्तान को तोड़ने की कोशिश करना चाहते हैं, ये तो चीज़ एक्सपोज हो गई कि अमृतपाल उन्हीं का भेजा हुआ था। ये चीज़ सारे दुनिया के सामने एक्सपोज हो गई। और आपने एक और चीज़ देखी होगी, हिंदुस्तान के किसी गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी से हिंदुस्तान के एक आवाज नहीं उठी जब तिरंगे झंडे को पैरों में रोदा गया। ये तिरंगा झंडा हिंदू मुसलमान सिख ईसाइयों का जलियांवाला बाग के अंदर जनरल डायर, डायर की गोलियों को सीने पे खा के सजाया गया। भारत माँ हिंदू की भी, मुसलमान की भी, सिख की भी, ईसाई की भी। भगत सिंह दुनिया में दुश्मन देश मानता है भगत सिंह हिंदुस्तान का। भगत सिंह ने हिंदुस्तान को आज़ाद कराया था, चाहे पाकिस्तान अलग हुआ वो भगत सिंह को मानते हैं। भगत सिंह को गाली गलौज किया गया, भगत सिंह को आतंकवादी गया कहा गया, पर कोई आवाज़ उठी नहीं। ये सबसे बड़ा सवाल है, क्या हम चुप रहना पसंद करते हैं? क्या भारत माता का अपमान होता है, भारत माता को गाली दी जाती है, तिरंगे झंडे का अपमान होता है, भगत सिंह को आतंकवादी कहा जाता है, हम चुप रहना पसंद करते हैं? ये भारत हम सबका है। जी
हाँ बेटा जी, एक और बात बताइए, आपने जैसे अभी कहा कि अमृतपाल द्वारा कई सारी ऐसी देश विरोधी गतिविधियां भी की गई, उसके पाकिस्तान के साथ लिंक भी पाए गए, तो क्या पंजाब के लोगों के नज़रों में अमृतपाल की जो छवि है वो बिल्कुल अब साफ हो चुकी है? तभी तो गिरफ्तारी हुई, लेकिन कोई सड़क पे नहीं आया।
अरे मेरी बात मेरी बात सुनो, ये रोज क्या पंजाब के अंदर क्या रोज रोज चीजें, कभी किसान आंदोलन के अंदर किसी व्यक्ति को चौराहे पे करके सिंघु बॉर्डर के अंदर तलबानियों की तरह काट देते हैं, कभी चंडीगढ़ के अंदर बेगुनाहों के कत्लेआम करने वाले, हजारों बहनों के सुहागों को उजाड़ने वाले, खून की नदियां बहाने वाले, उनके हक में धरना देते हुए पुलिस वालों के ऊपर घोड़े चला देते हैं, कृपानें निकाल देते हैं। क्या अजनाला के अंदर कभी गुरुग्रंथ साहब पवित्र हमारा गुरु साहिबान उनको ढाल बना के वहां चले जाते हैं? क्या कभी तलवारें निकाल देते हैं? क्या कभी खालिस्तान के नारे लगाते हैं? कभी कुहाड़ियां? ये हमारी सिख कौम की परंपरा नहीं है। हमारी परंपरा मजलूमों की रक्षा है। जैन समाज भी मानवता के लिए बना गया। जैन समाज का कहना है जीरो और जियो और जीने दो। हम किन चक्करों में पड़े हुए हैं? इतनी हमारी इज्जत, इतनी हमारी शान, आज लोग हमारे ऊपर शक करना शुरू कर दिया ये अमृतपाल जैसे लोगों के कारण, इनकी गलतियों के कारण। सवाल सबसे बड़ा है कि जितनी देर तक हिंदुस्तान के अंदर हमारा सिख समुदाय के गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी जो बार बार आपके कहता रहा, जितनी देर तक खुल के बाहर नहीं निकलेंगी और ये आवाज देंगी हम इन देशद्रोहियों के खिलाफ हैं, तिरंगे झंडे का अपमान करने वालों के खिलाफ हैं, भारत माता को बुरा कहने वाले के खिलाफ हैं, भगत सिंह को आतंकवादी कहने वालों के खिलाफ हैं, पाकिस्तान के टुकड़ों पे पलने वाले चंद आतंकवादी इनके खिलाफ हैं, भूखे नंगे पाकिस्तान से मिलने वालों के खिलाफ हैं, खालिस्तान बनाने की मांग करने वाले पूरे देश के अंदर सिख समाज को, पंजाब के लोगों को, चाहे हिंदू है चाहे सिख है, उनको लोग मुश्किलों में डालने वाले इनके खिलाफ हैं। उन उतनी देर तक कोई मसला हल नहीं होगा।
लोगों के आंखों में जो इमेज एक थी कि पंजाब के लोगों के, मैं पंजाब के लोगों की बात कर रही हूँ बेटा जी, तो क्या क्लियर हुई है कि जो अमृतपाल था वो एक बहरूपिया था, वो कोई संत और कोई समाज सेवी कुछ ऐसा नहीं था? क्या आपको लगता है?
क्या इसके बारे में अभी कुछ नहीं कह सकता। जो पंजाब के लोग सोचे समझे बगैर अमृत छका नहीं, दुबई से छह महीने पहले आया, हमने बहरूपिया बाना पहन लिया, अमृत छकने के बहाना बना लिया, भिंडरांवाले की तरह हमने बंदूक पहन ली, रिवॉल्वर पहन ली और साथ में सुरक्षा गार्ड किसी प्राइवेट एजेंसी से ले करके सुरक्षा गार्ड और ऊपर उनको भी बहरूपिया बना के लोगों को बेवकूफ बना दिया, तो फिर लोगों की भी तो गलती है, लोगों की भी तो गलती है ना कि हम इतनी जल्दी सिख समाज को इतना इमोशनल कर देते हैं, कोई भी बाना पहना के किसी को भी कर दे, और करते करते जिंदगी के चालीस वर्ष हो गए, इसी चीज को देखते देखते तीस पैंतीस वर्ष हो गए।
जी। सही बात।
कई लोग आए कि कई लोगों ने ऐसे किया और हमारे पंजाब को बर्बाद करके चले गए। अब उसकी वाइफ कनाडा यूके में करने जाने के लिए क्या कर रही थी, रुकती यहाँ पे। इसका मतलब यूके के उन लोगों ने जिन्होंने तिरंगे झंडे का अपमान किया, जिन्होंने भारत माता को गाली गलौज किया, जिन्होंने भगत सिंह को आतंकवादी किया, यूके एम्बेसी के बाहर क्या उन्होंने उनको बुलाया था? वो जा रही थी वहां पे, यहां रुकती, पंजाब से प्यार था तो पंजाब में रुकती, पंजाब से क्यों जाने लगी? इसका मतलब प्लान करके ये लोग आए थे, तुम इधर जाओ मैं इधर जाऊं, और फंडिंग जो थी कनाडा के अंदर, कनाडा की रहने वाली थी, पूरे बाहर से मिलेगी और पैसा, ये सारा पैसे का खेल है सारा।
पैसे का खेल। एक मैंने ये भी सुना कि फाइनेंसर जो है अमृतपाल का, वो पाकिस्तान के एक पूर्व आर्मी चीफ का बेटा, उसकी कंपनी उसको फाइनेंस करती।
देखो, मैं आपको बिल्कुल सारी चीजें स्पष्ट कर दूं, ये सारा पैसे का खेल है।
हम्म। जी।
बाहर से पैसा फटाफट फटाफट आता है। मुझे किसी व्यक्ति ने बताया गुप्त तौर पे कि मेरे किसी रिश्तेदार का अमेरिका से फोन आया कि हमें अमृतपाल से मिला दो और हम उसको 25 लाख पंजाब से 25 लाख अमेरिका से भेजेंगे।
अच्छा।
अगर एक पार्टी 50 लाख उसको भेजने की तैयारी में है कि ये बड़ा अच्छा काम कर रहा है, तो पूरे हिंदुस्तान ने दुनिया के अंदर करोड़ों रुपया, पाँच छह सौ करोड़ की ठगी मार के चले जाता। इसको इसको कहते हैं बहरूपिया ठग। सिख कौम के नाम के ऊपर, सिख कौम के नाम के ऊपर गुंडागर्दी, सिख कौम के नाम के ऊपर ब्लैकमेलिंग, जबकि सिख कौम मजलूमों के लिए, मानवता के लिए, तपस्वियों के लिए, लोगों को सही दिशा देने के लिए सजाई गई। हरमंदर साहब की बार बार चर्चा करता हूं। अभी ईसाई धर्म है मेरे साथ मत्था टेकने जा रहे हैं, गोवा से जा रहे हैं, उससे पहले गुजरात से आए, उससे पहले अमेरिका से आए, चार दरवाजे, और उनको उनका ये अपमान कर रहे हैं, सिख कौम का अपमान कर रहे हैं। ये है क्या, है क्या? हमारे अकाल तख्त के जथेदार साहब हैं, हमारे और गुरु हैं, हम उनका सम्मान करें, उनके पीछे लगे, उनकी बात को सोचें। अगर ये सरबत खालसा बुला लेते तो ये तो देश के अंदर दोबारा बहुत बड़ी और आफत आ जाती।
जी। हाँ, उसने BITTA जी ये भी कहा कि ये तो अभी शुरुआत है, अंत नहीं है, मैं अपने आप को जनता की कचहरी में बिल्कुल सही मानता हूँ। ये इसने एक वीडियो बनाया और लोगों तक वायरल करवाने का प्रयास किया।
देखो जी, ये चीज़ें जो है ना, पंजाब के लोग जितनी देर तक खुल के सामने नहीं आएंगे, अब ये जेल में गया, अब जमानत होगी तीन साल के बाद, तीन साल के बाद, दो साल के बाद, साल बाद फिर आएगा, फिर ये हीरो बनेगा, देखो जी हमारे संत आगे। लोग ये चीज़ें भूल जाएंगे कि इसके पीछे कनाडा है, इसके पीछे अमेरिका के कुछ लोग हैं, इनके पीछे यूके के कुछ लोग हैं, इसके इसके पीछे आइए, लोग भूल जाएंगे। लोग कहेंगे सिख कौम का हीरो आ गया। क्या ये हमारी पहचान है?
तो इससे कैसे आ, मतलब वो बचा जाए?
बचा एक ही चीज़ है। मैं आपको फिर मेरे सवाल का जवाब था और हमेशा रहेगा। तिरंगे झंडे का अपमान हुआ यूके के अंदर, कनाडा के अंदर हुआ, भगत सिंह जी को आतंकवादी कहा गया, भारत माता को वो गाली दी गई, मैं बोल नहीं सकता, गुजरातियों को गाली दी गई। हिंदुस्तान के अंदर गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, हिंदुस्तान के अंदर बॉम्बे में, पूना के अंदर, गुजरात के अंदर, यूपी के अंदर सारियां खुल करके सब बैठ करके क्यों इसका विरोध नहीं किया? इसका एक ही हल है, कोई पुलिस नहीं, कोई फौज नहीं, कोई सरकार नहीं, सिख समाज सामने आए कि ये लोग हमारी कौम को बदनाम करना चाहते हैं, ये लोगों के कारण चौरासी के दंगे हुए, ये लोगों के कारण ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, ये लोगों के कारण पंजाब में छत्तीस हजार बेगुनाहों का कत्लेआम हुआ। जितनी देर तक सिख समाज के लोग हमारी तरह सामने नहीं आएंगे, मौत का कफन बांध करके अच्छे प्रवचनकारी, उतनी देर तक कुछ होने वाला नहीं, ये मैं आपको गारंटी से कहता हूँ।
आपको लगता है कि वहाँ पे अब इतनी जो स्थिति हुई है उसके बाद लोग आएंगे? आपको लगता है ऐसा?
नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे नहीं लगता, मुझे लगता नहीं। और जब ये जेल से छूटेगा फिर हम मीटिंग करेंगे, फिर हम इंटरव्यू करेंगे, जो मैंने कहा था सच हुआ, फिर ये जाएगा पंजाब में सिख कौम का हीरो। क्या किया अभी इसने? विदेशों से फंडिंग ली, वाइफ तेरी भाग रही है, पुलिस ने उसको पकड़ लिया है, तुम भागे फिर रहे हो, हैं ये तुम दलेरी है। सिख सिख कभी भागता नहीं है, अच्छे काम के लिए कभी भागता नहीं है, और तुम भागते फिर रहे, तेरी वाइफ वहां जा रही है और वहां पे जा रही है जहां तिरंगे झंडे अपमान करने वालों के पास, वहां जा रही है जहां भारत माता को गाली दी गई, वहां जा रही है उनके पास जिन्होंने भगत सिंह को आतंकवादी कहा, वहीं यूके जा रही थी ना, तो भाग क्यों रही थी? वाई? इनकी इंक्वायरी हो, इनको फॉरेन से कितनी फंडिंग आई, इनके कनाडा के अंदर बैंक में कितना पैसा जमा है। ये तो नया काम शुरू हो गया। जैसे मैंने क- बताया कि 50 लाख तो एक ही पार्टी देने को तैयार खड़ी है, पूरी दुनिया के अंदर कितना सिख समाज है, भावुक होकर के गलत तरीके से नहीं कि ये अमृत छकाना चाहता है, ये नशे को खत्म करना, सब एक ड्रामा था। वो भावुक हो गया, अगर पाँच छः सात सौ हजार करोड़ इसका इकट्ठा हो जाता, बाहर रुपये की दुकानदारी चल जाती, बाय बाय टाटा, हम जा रहे हैं फिर आएंगे, अब आएगा फिर सिख कौम का हीरो बन जाएगा।
ये हमारी इंसानियत है।
हाँ, आपने कहा कि ये बहरूपिया ठग जो है वो ऐसे करके खूब सारे पैसे इकट्ठे करे करता और अपनी फिर दुकान को ऐसे चलाता। तो क्या जो पंजाबी लोग हैं, जो सिख समुदाय के लोग हैं, वो इमोशनल होते हैं कहीं ना कहीं देखा जाए तो उसका इसने फायदा उठाया और कहीं ना कहीं उसका जो इसने मिसयूज किया।
तो कितनी देर तक इमोशनल होते रहेंगे? पहले भिंडरावाला आया था, इमोशनल हुए, ब्लू स्टार ऑपरेशन हुआ, चौरासी के दंगे हुए, इंदिरा गांधी को मारा गया, क्या नहीं हुआ मुझे बताइए पंजाब के अंदर? आज तक पंजाब में खड़े हुए ऐसी इमोशनल को क्या लेना है? हम अपना पंजाब ही बर्बाद कर बैठे। आज कहाँ चला गया यूपी? आप पंजाब की जितनी इंडस्ट्री, पंजाब के व्यापारी आज यूपी में जा रहे हैं, वो यूपी जहाँ क्रिमिनल लोगों का राज था, जहां पे किसी बहन को ये नहीं पता होता था पंजाब के पंजाब की तरह मेरी मेरा बेटा मेरा पति घर से निकला वापस आएगा या नहीं आएगा। ये यूपी था, दिन दिहाड़े गोलियों का निशाना बना दिया जाता था। और योगी जी आए वहां पे, एक संत और एक सिपाही, एक संत और एक सिपाही आए, मार मार के लाइनों में लगा के ठीक कर दिया। कहना मैं बहनों के सुहागों की रक्षा करूंगा, मैं बच्चों को यतीम नहीं होने दूंगा, मैं यूपी को बदनाम नहीं होने दूंगा, यह देशभक्तों की लाल बहादुर शास्त्री और ऐसे लोगों की धरती मैं बर्बाद नहीं हूंगा। मौत का कफन बांधा, आओ कहता जितने आना, जो बहन का सुहाग उजाड़ेगा उसके लिए गोली है। ठीक हुआ। अब यूपी को देख करके, उसके लॉ एंड ऑर्डर को देख करके पंजाब के लोग वहां जा रहे हैं। तो मुझे बताइए पंजाब में रहेगा क्या? पंजाब में व्यापार ही नहीं रहेगा, पंजाब में कोई बिजनेस नहीं करेगा, तो पंजाब रहेगा कहाँ? पैसा कहाँ आएगा? पंजाब को चलाएंगे कहाँ? पंजाब तो आगे कर्जाई कर चुके हम इन लोगों की गलतियों से। हम सेंटर गवर्नमेंट के अरबों खरबों के कर्जाई हैं पिछले पैंतीस सालों से, और आगे और कर्जाई हो जाएंगे। हम खालिस्तान बनाएंगे, तुम्हारी ऐसी की तैसी बनाएंगे। पंजाब में देखो है क्या हमारे पल्ले में? हमारे पास एक स्थान है, पवित्र स्थान, हरमंदर साहिब, जहां हिंदू मुसलमान सिख ईसाई नतमस्तक करता है, और वहां भी आप लोगों को अपमानित करते हो, और वहां भी आप खालिस्तान के नारे लगाते हो, और इतनी पवित्र स्थान को आपने पहले भी बदनाम किया, आप नुकसान पहुंचाने की कोशिश करते हो। पर हिंदुस्तान दुनिया का हर समुदाय का व्यक्ति, हिंदू है, मुसलमान है, सिख है, ईसाई है, कहता तुम हमारे कहीं आओ ना आओ मंदिर में, हम गुरुद्वारा साहब जाएंगे। सिख धर्म हमारा था, हमारा है, हमारा रहेगा। गुरु नानक देव जी महाराज, गुरु गोबिंद सिंह महाराज, गुरु तेग बहादुर हिंद की चादर जिन्होंने मजलूमों के लिए अपने शीश को निछावर कर दिया था, उनके चरणों में आएंगे। क्या वो रुका? वो जाता था, जाता है, जाता रहेगा। तुम मंदिर में जाओ या ना जाओ, ये हमारा वो स्थान। उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का कत्लेआम किया इन्होंने पिछले पांच सालों के अंदर। पर मेरा हिंदू भाई या चंद मुसलमान भाई या ईसाई भाई, उनका पाँव रुका नहीं, मारो गोलियाँ मार दो हमारे भाई, परवाह नहीं। पर हरमंदर साहब नमस्तक होते या नहीं होते? ये ईमान है, ये संस्कृति है।
आपसे मैं एक और सवाल पूछना चाहूँगी, जैसे आपने अभी हिंदू और सिख की बात की कि हिंदू कभी रुकेगा नहीं हरमिंदर साहब में जाके मत्था टेकने से, लेकिन ये जो आपका मतलब ये अमृतपाल है वो ये कहता है कि ये सरकार के ऊपर है कि वो कैसी एकता चाहती है, वो सरकार अगर हमें सप्रेस करेगी तो हम तो ऐसे ही उठेंगे, ये बोलता है।
नहीं, ये ये नारे देता था, ये नारे देता था धोती टोपी जमुना पर, ये कहता था बिहार और यूपी के भैया भुइये यहाँ पे आके कब्जा कर लिया। अब अमृतपाल मुझे तू बता, अतीत का हशर देखा, उसके बेटे का हशर देखा, चीफ मिनिस्टर ने वहां की फोर्स ने क्या किया, अमन शांति किया, तुम्हारे साथ तो ऐसा नहीं हुआ। पंजाब के अंदर तो कोई इनकाउंटर नहीं हुआ। दिल्ली के अंदर 26 जनवरी को एक तरफ हिंदुस्तान का वो योद्धा प्राइम मिनिस्टर, जिससे चाइना कामता, जिससे पाकिस्तान कामता, जिससे दूसरे देश कामते हैं कि हिंदुस्तान की तरफ आंख उठा के देखना नहीं, नहीं तो ये योद्धा, ये हिंदुस्तान का वो व्यक्ति ये छोड़ेगा नहीं। उस व्यक्ति ने 26 जनवरी को बेइज्जत होते हुए अपने भारत माता के तिरंगे झंडे को बर्दाश्त किया। दिल्ली पुलिस के जवानों को ट्रैक्टर के नीचे रुलते हुए, ऊपर से नीचे धक्के देते हुए उसने बर्दाश्त किया। उस नरेंद्र मोदी जी ने सिर पे गुरु महाराज का दस्तार बांध करके हिंदुस्तान के नहीं पंजाब के सिख समाज के लोगों से क्षमा मांगी, मुझे क्षमा कर दो, अगर आपका कानून अच्छा नहीं लगता तो अच्छा लगेगा तो मैं कर दूंगा, पर आप लोग अपमानित करते रहे, करते रहे, करते रहे। ये बात ठीक नहीं है। हमारी इज्जत दुनिया के अंदर हर कौम, हर मजहब, ईसाई, मुसलमान, हिंदू, सिख, हिंदू सब करते हैं। हम अपनी इज्जत को खराब ना करें, हम अपनी इज्जत को बर्बाद ना करें। ये हमारे गुरु महाराज की दी हुई तपो जपो कुर्बानियों से इज्जत और ये पगड़ी हमें सजाई है, इसको अपमानित मत करें। मैं फिर कहना चाहूँगा, शाहीन बाग के अंदर आंदोलन हुआ, हम लोगों ने विरोध किया, पर हर महिला के हाथ में, हर व्यक्ति के हाथ में मैंने तिरंगा झंडा देखा है। तिरंगे झंडे को अपमानित होते हुए मैंने देखा नहीं, पर मुझे दुख है। जिस कौम के शहीद आजम भगत सिंह, जिस कौम के शहीद आजम उधम सिंह, जिसने जनरल डायर का बदला जाके यूके में लिया, उस कौम के खून से बना हुआ तिरंगा झंडा, उसको अपमानित करते हुए हम बर्दाश्त कर रहे हैं। क्या बिगाड़ा है आपका सेंटर किसी गवर्नमेंट ने? पहले आप कांग्रेस के खिलाफ थे, अब हम नरेंद्र मोदी जी के खिलाफ हैं। आपका काम ही यही है, बस हमने सेंटर से लड़ना है, पल्ले हमारे है कुछ नहीं, हमने सेंटर से लड़ना है। अरे सेंटर तो आपके आके आंखें बिछाती है, और लो ना क्या लेना है। आपको याद होगा जब नरेंद्र मोदी जी की सुरक्षा के दायरे के ऊपर बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह लगा फिरोजपुर के अंदर, नरेंद्र मोदी जी क्या देने गए थे?
देने गए थे, अरबों खरबों का कर्जा माफ करने गए थे, बड़े बड़े पीजीआई, बड़े बड़े कॉलेज, यूनिवर्सिटी नरेंद्र मोदी जी देने गए थे पंजाब के अंदर। आपने उनको सड़कों पे ऊपर घेर लिया। अगर नरेंद्र मोदी जी को कुछ हो जाता तो फिर पूरे देश के अंदर माहौल खराब होता तो क्या हम अपने दिमागों को चलाने की कोशिश नहीं करते? दूसरे दिन कृपान उठाते। अरे कृपान हमारे लिए उस वक्त रक्षा के लिए थी, आज हमारे पास रखने के लिए, दिखाने के लिए ये गुरु महाराज की हमारी पवित्र कृपान है। पर ये नहीं कि रोज निकाल करके कुहाड़ी कृपान हम खालिस्तान बनाएंगे, तुम्हारी ऐसी की तैसी बनाएंगे। खालिस्तान कैसे बना लोगे भी आप? और वो भी, वो भी अमेरिका कनाडा में बैठे हुए गुंडे। अभी देखो अमेरिका के अंदर गुरुद्वारा साहब के अंदर गोलियां चलाई गई, सिख समुदाय के लोग थे। कनाडा के अंदर गोलियां चली, सिख समुदाय के लोग थे। कनाडा के अंदर नार्को टेररिज्म पकड़ा गया, सिख समुदाय के लोग थे। अब इनको होगी तकलीफ कि अपनी जबानों को बंद रखें, गलत काम आप करें, सवालों के जवाब पूरे देश के कोने कोने में लोग हमसे पूछें, हम दें कि हम ऐसे नहीं हैं, हम ऐसे नहीं हैं, आप क्यों ऐसी हरकतें करो। जैन धर्म भी मानवता के लिए धर्म है। मैं अभी गुजरात के गया, नौ साल की बच्ची अरबों खरबों के डायमंड के व्यापारी त्याग करके संतनी बन गई मानवता के लिए। जियो और जीने दो। आज मैंने वीडियो डाली फेसबुक पे, देखिए उसके चरणों को, उसके सिर झुका के मैं आया। ऐसे भी लोग हैं और हम लोग आज खून के प्यासे, चंद लोग खून के प्यासे हो गए। हमें खून पीना है। पहले छत्तीस हजार लोगों का खून पी लिया, उन्नीस हजार हिंदू भाइयों का खून पी लिया, आगे फिर हम खून के प्यासे। खालिस्तान का मतलब खून के प्यासे, हिंदुस्तान को तोड़ने के प्यासे, पाकिस्तान भूखे नंगे से मिलने के प्यासे। ये हमारी सोच है। आओ मेरे से किसी ने बहस करनी है, सच बोलता हूँ, रोज धमकियां देते, मारो, मैं तैयार हूँ। क्या करोगे मार के, मैं तो तैयार खड़ा हूँ इस देश के लिए, राष्ट्र के लिए। पर दुनिया के अंदर ये पगड़ी के ऊपर उंगल नहीं उठने दूंगा। ये मैं बताऊंगा कि सारे सिख समाज के लोग ऐसे नहीं है, ये चंद लोग देशद्रोही खालिस्तानी हैं जो इस देश को, हमारी सिख कौम को बदनाम करना चाहते हैं।